पर समय जगत एक संदेश पूरा देश एक आगास सच दिखाने का हम है आपकी आवाद भोपाल समय जगत समू के प्रधान संपादक माने अशोक्तर पाठी जी ने प्रधान मंत्री माने नरेंद्र दामूद दास मोदी जी को जन्मदिन की हार्दिक हार्दिक शुबकामनाएं दी भारत वर्ष के य śashvi प्रधान मंतरी स्री नरेन जी मोजी का आज चेन दिवास में और यहां इस माइने में एक विशेस प्रसंग हो जाता है कि हाल ही के समय में जिस प्रकार के नरणेयों नों इस देश के प्रधान मंतरी के रुख में लिये उन्होंने भारत की जो वैश्विक प्रतिष्ठा बढ़ाई और भारत में एक कुछ समश्याओं का जो इस्थाई समाधान किया वहें निरणय विरक्षण हैं इस नाते के कहा जा सकता है कि मोदी जी ने इतिहास रच दिया क्योंकि धारत 370 वाला विशय कर्ष्णीर के विशय को इतने वर्षों से दिगत 72 वर्षों से कोई सरकार उस पर नेना नहीं ले सकी और उस मामले को ताला जाता रहा इसी तरह तीन तलाक का मुद्दा जिसने पूरे मुस्लिम समदाय की महिला वर्ष को उनका मुरीद बना गिया वास्तम में एक सोतंत्र देश में इस धर्म रिपेक्ष देश में महिलाओं के साथ इस प्रकार का दोयम व्यभार हो रहा था तो ये दोनों एतिहासिक निरने दिगत दो तीन महने के इंतरके हैं और साथ में वैश्वीक पृतिष्ठाक की द्रिष्टी से जिस तरह उन्होंने एक सामन जेस और समनवे पूरे विश्व के राष्टरों से बिठाया और कश्मीर के मुद्दे पर जिस तरह पूरा विश्व समदाय को अपने साथ लिया जिसमें पाकिस्तान अलग थलग और अकेला पढ़ गया और अमेरिका पूरी तरह से भारत के प्रती भारत के निर्णाय के प्रती समर्थित और समपर्कित और जितने सम्मान जनए ढंग से विवार किया इन सब विश्यों को देखकर लगता है कि एक प्रधान मंत्री के रूप में निश्चित रूप से आजादी के बास से अभी तक सबसे एहतिहासिक और सहासिक निर्णेर लेने वाले कोई प्रधान मंत्री है तो नरिंद मोदी जी है जैन्म दिवस के असपर इस आउसर पर हम च इस आउसर पर देश भर में समय जगत संहू की विस्त्रत संबाद्याता शंखला पाठत शंखला खबर समय जगत देव चैनल का पाठक वर्ग संबाद्याता वर्ग इन सभी की ओर से राष्ठित के ऐसे एहतिहासिक और सहासिक निर्णेरों के लिए पुन्हय यशश्वी प्रधान मंत्री श्री नरिंजी मोदी को कोटी शयमंगल कामना है शुप कामना है